दोस्तों, अगर आप भी सचिन तेंदुलकर को एक महान खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, एक ओवर में कितने विकेट गेंदबाज चटका सकता है? तीन या फिर अधिक से अधिक चार? लेकिन सचिन तेंदुलकर के बेटे Arjun Tendulkar ने आईपीएल से पहले ही एक ओवर में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पांच विकेट चटकाकर पूरे क्रिकेट जगत को हिलाकर रख दिया है। तो आखिर किन बल्लेबाजों को Arjun Tendulkar ने बनाया शिकार? उनकी खौफनाक गेंदबाजी देखकर क्यों सदमे में आ गई है बाकी की नौ फ्रेंचाइजी? उनकी कातिलाना गेंदबाजी का पूरा वीडियो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा में सबसे महान खिलाड़ी कौन है? हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, क्रिकेट के महासमर में बहुत जल्द क्रिकेट महोत्सव आईपीएल की शुरुआत होने वाली है, जिसके लिए सभी की नजर चमचमाती आईपीएल ट्रॉफी पर है। तो वहीं आईपीएल की सबसे सफल फ्रेंचाइजी मुंबई इंडियंस साल दो हज़ार बाईस का बदला लेने के इरादे से मैदान में उतरने जा रही है, क्योंकि दो हज़ार बाईस मुंबई के लिए सबसे खराब रहा था और मुंबई ने पॉइंट्स टेबल में दसवें स्थान पर समाप्त किया था। ऐसे में मुंबई केवल अपना बदला नहीं लेना चाहती, बल्कि छठी बार आईपीएल चैंपियन भी बनना चाहती है। इसके लिए उन्होंने जमकर तैयारी भी करनी शुरू कर दी है। बेहतरीन खिलाड़ियों का दल तैयार करने के बाद अब सभी खिलाड़ी मैदान में जमकर पसीना बहा रहे, लेकिन इसी बीच जमकर सुर्खियां बटोर रहे Arjun Tendulkar ने कुछ ऐसा कारनामा कर दिया जिसके बाद तो पूरा क्रिकेट जगत अभी भी सदमे में नजर आ रहा है। जी हां, आपको बता दें, Arjun Tendulkar बाएं हाथ के बेहद ही खूंखार गेंदबाज हैं, जिसके पास एक सौ चालीस किलोमीटर से भी अधिक की रफ्तार मौजूद है। इन्हीं सबको देखते हुए अंदेशा लगाया जा रहा था कि उन्हें आईपीएल दो हज़ार तेईस में डेब्यू का मौका दिया जा सकता है। तो वहीं अब उनकी अद्भुत परफॉर्मेंस के बाद यह लगभग निश्चित हो गया है। Arjun Tendulkar ने अपनी खौफनाक गेंदबाजी से आग उगलते हुए एक ही ओवर में पांच विकेट चटकाकर क्रिकेट से एक सौ चालीस सालों से भी अधिक का रिकॉर्ड उलट कर रख दिया। पहले उन्होंने suryakumaryadav को शिकार बनाया, तो फिर ईशान किशन भी उनके चंगुल से बच नहीं पाए और लगातार तीन गेंदों पर उन्होंने मुंबई के तीन बल्लेबाजों को अपनी पवेलियन की राह दिखाकर हैट्रिक अपने नाम कर लिया। इसे देखकर रोहित शर्मा की खुशी का ठिकाना नहीं था, तो वहीं सचिन भी अपने बेटे के लिए जमकर तालियां बजा रहे थे। लेकिन दोस्तों, अर्जुन का तूफान इतने में ही थमा नहीं। किसी ने नहीं सोचा था कि Arjun Tendulkar के सिर पर तो खून सवार है। अगली तीन गेंदों पर Arjun Tendulkar ने अपनी बाउंसर से एक और बल्लेबाज को शिकार बनाया, तो ओवर के अंतिम गेंद पर उन्होंने पांचवें बल्लेबाज को क्लीन बोल्ड कर ऐतिहासिक प्रदर्शन कर दिया, जिसे देखकर सभी की आंखें फटी की फटी रह गई थी। किसी को भी अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हो रहा था कि अर्जुन ने अभी भी यह क्या कर दिया। वहीं अब पूरा क्रिकेट जगत हैरान है। जी हाँ दोस्तों, Arjun Tendulkar ने अपने प्रदर्शन से इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज करवाने जैसा काम किया है। लेकिन आपको क्या लगता है कि Arjun Tendulkar को आईपीएल दो हज़ार तेईस में डेब्यू करने का मौका मिल पाएगा कि नहीं? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।